नमस्कार, आइए हम आज Geomorphology भू आकृतिक विज्ञान पढ़ते हैं, जो कि यूनिट वन है। तो Geomorphology भू आकृतिक विज्ञान शुरू करते हैं। तो हम समझते हैं कि पृथ्वी की उत्पत्ति Origin of the Earth कब मानी गई है। तो ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी की उत्पत्ति चार दशमलव छः four point six billion year ago हुई थी। ठीक, इस पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में कई सिद्धांत मतलब कई हाइपोथेसिस परिकल्पनाएं दी गई थी। देखिए मोनिस्टिक द्वैतारक अद्वैतारक कल्पना, जिसमें एक ही तारे से संपूर्ण ग्रहों की उत्पत्ति मानी जाती है, और डुअलिस्टिक मतलब दो तारों से ग्रहों की उत्पत्ति मानी जाती है। ठीक है, तो एक तारे की उत्पत्ति के कास्तिद बफन ने पुच्छल तारा कॉमेट हाइपोथेसिस दिया था। इमैनुअल कांट का बहुत ही इंपॉर्टेंट है गैसियस हाइपोथेसिस, जो कि वायु राशि परिकल्पना है, बहुत बार पूछता है। और निहारिका परिकल्पना नेबुलर हाइपोथेसिस लाप्लास का है। ठीक है, तो इमैनुअल कांट का सत्रह सौ पचपन में आया था गैसियस हाइपोथेसिस, और नेबुलर हाइपोथेसिस लाप्लास का सत्रह सौ छियानवे में आया था। और एक मेटियोरिक हाइपोथेसिस है ग्लेशियर का उन्नीस सौ उन्नीस में। फिर आते हैं डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट में। डुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट में इसमें दो तारों के ग्रहों की उत्पत्ति मानी जाती है, जिसमें ग्रहाणु परिकल्पना प्लेनेटेसिमल हाइपोथेसिस चैम्बरलिन मोल्टेन का है, tidal hypothesis James Jeans and Jeffreys का है, binary star hypothesis H N Russell का है, द फ्यूजन थ्योरी रासजन का है, नोआ हाइपोथेसिस फ्रेड होयल व लिल्टन का है, इंटरसेलुलर डस्ट हाइपोथेसिस ये ऑटो शिम्ड का है उन्नीस सौ तिरालीस में। अब आते हैं मॉडर्न थ्योरी। ये तो हुए हाइपोथेसिस जो कि मोनेस्टिक एंड डुअलिस्टिक, दो तारों और एक तारों की उत्पत्ति, ग्रहों की उत्पत्ति मानी गई। लेकिन जो मॉडर्न थ्योरी है उसमें महाविस्फोटक सिद्धांत the big bang theory आती है, जो कि जॉर्ज लेमेंटर का है, जो कि बेल्जियम के व्यक्ति हैं, बहुत ही प्रसिद्ध है बिग बैंग थ्योरी जॉर्ज लेमेंटर का, जो अभी चल रही रही है लगभग। <coughs> अब आते हैं Geological Time Scale। जो Geological Time Scale है इसको ईरा में बांटा गया है, पीरियड में बांटा गया है, इपॉक में बांटा गया है। ईरा का एक शॉर्टकट टिक है A P M C N. A से आपका एओजोइक आर्कियन, पी से पैलियोजोइक, फिर मेसोजोइक, फिर सेनोजोइक, फिर नोएजोइक। फिर <clears throat> इस, इसके बाद एक आर्कियन को आर्कियन और प्री कैम्ब्रियन में बांटा जाता है। पैलियोजोइक को कॉस डीसीपी, कॉस से Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian, ठीक, इसे प्राइमरी इपॉक भी कहते हैं। फिर आपका मेसोजोइक, मेसोजोइक का टीजेसी, ट्रियासी, जुरासी, क्रिटेशियस, इसे सेकेंडरी इपॉक कहते हैं। सेनोजोइक में आपका P E O M P, Paleocene, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene, ये आपका टर्शरी होता है। फिर नियोजोइक पी एच मान मतलब प्लेस्टोसिन और होलोसिन, होलोसिन को पोस्ट ग्लेशियल भी कहा जाता है, ये क्वाटरनरी एज का आपका आता है। इस चीज़ को जानते रहिएगा, सबसे पुराना जो है सुपर इयॉन माना जाता है, फिर इयॉन माना जाता है, फिर इरा माना जाता है, फिर पीरियड माना जाता है, फिर इपॉक आता है, फिर एज आता है। कहने का अर्थ हुआ देखिए eras are sub divided into period, era जो है डिवाइड होता है पीरियड में, और period are sub divided into epoch. ठीक है, ईरा पीरियड इपॉक फिर एज, ऐसे करके चलता है। ठीक है, इयॉन उससे पहले रहता है। तो Geological History of the Earth, Geological History of the Earth, जिसमें हम एक तरफ ईरा को लिखे हैं, एक तरफ पीरियड है, एक तरफ इपॉक है, और जीवन की मुख्य महत्वपूर्ण घटनाएं हैं। <clears throat> ये एक ओझा करके जो यूट्यूब चैनल है उससे मैंने लिया है, घटनाएं तो अपनी तरफ के लिखे हैं, लेकिन उन्होंने बहुत अच्छे समझाया यूट्यूब पे। तो अब इस पर हम आते हैं ईरा पे। तो ईरा भी आपको बताए थे ना, <clears throat> जो आपका प्री कैम्ब्रियन था, ठीक, प्री कैम्ब्रियन, फिर पैलियोजोइक, फिर पैलियोजोइक, फिर मेसोजोइक, फिर सेनोजोइक, फिर Neozoic, A P M C N करके, ठीक है। तो एक आर्कियोजोइक, फिर प्रोट्रोजोइक। तो प्री कैम्ब्रियन में अरावली धारवाड़ क्रम की चट्टानें जो थी, समुद्री सूक्ष्म जीव और इंसेक्ट, इन सब की अरावली धारवाड़ की चट्टानें की उत्पत्ति हुई माना जाता है। इन फर्स्ट इंसेक्ट यहाँ पाए गए और ये लाइफलेस अर्थ था, मतलब जीवन रहित काल था, और ग्रेनाइट नीच की चट्टानें यहाँ पाई जाती थी, ठीक है। अब आते हैं प्री कैम्ब्रियन बाद कैम्ब्रियन में। कैम्ब्रियन में मरीन इन्वर्टिब्रेट मतलब बिना रीढ़ की हड्डी वाले जीव का जल में प्रादुर्भाव मतलब शुरुआत हुआ था। समुद्री जीव ट्राइलोबाइट पाए गए और फर्स्ट सेल्ड ऑर्गेनाइज मतलब पहले कोशिका, पहली कोशिका वाले जीव ऑर्गेनिज्म पाए गए, ठीक है। फिर कैम्ब्रियन के बाद कॉस डीसीपी मैंने कहा था ना, C O S T C P, cos मतलब कैम्ब्रियन, फिर ओडिशियन, सिल्यूरियन, फिर डेवोनियन, कार्बोनिफेरस, पर्मियन, ठीक, कॉस डीसीपी। तो ओ के ऑर्डोविशियन, ऑर्डोविशी, ऑर्डोविशियन में फर्स्ट फिश पहली मछली शुरुआत हुई और पर्वत का निर्माण प्रारंभ मतलब शुरू हुआ है। सिलुरियन को एज ऑफ वर्टिब्रेट्स कहा, कहा जाता है, मतलब रीढ़ की हड्डी वाले जीवों का विकास स्थल पर जीवों के प्रथम चिन्ह मिलते हैं, जैसे पौधों और प्लांट का, कोरस का, प्रवालों का, ठीक है। तो ये एज ऑफ वर्टिब्रेट्स सिलुरियन को कहते हैं। डेवोनियन को एज ऑफ फिश कहा जाता है, मत्स्य युग कहा जाता है। इसमें उभयचर एम्फीबियन, जल थल दोनों, मतलब एम्फीबियन मतलब जो जल और थल दोनों में रखते हैं, का विकास हुआ और कोरल पाए गए यहाँ पे, ठीक है। कार्बोनिफेरस के युग को पैलेोजोइक में जो कार्बोनिफेरस आता है, इसे पेंसिल्वेनिया और मिसिसिपियन यूएसए के नाम पर बांटा गया है दो क्षेत्रों में। तो इनका अगर हम देखें तो एज ऑफ एम्फीबियन कहा जाता है। कार्बोनिफेरस को बात जानते रहिएगा, इसे एज ऑफ एम्फीबियन मतलब जो जल और थल दोनों में रखते हैं उसका युग कहा जाता है। और कार्बोनिफेरस को एज ऑफ कोला मतलब कोल का युग कहा जाता है। आप जान ही रहे हैं कार्बोनिफेरस जब भी दिमाग में आया तो कोल का युग है। और यहाँ पे फर्स्ट रेप्टाइल, फर्स्ट रेंगने वाले जीव पाए गए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और वर्टिब्रेट रीढ़ की हड्डी वाले जीव भी पाए गए यहाँ पे। <clears throat> ये कार्बोनिफेरस की स्थिति है। अब आते हैं परमिनियन, परमियन। परमियम की जब बात करेंगे परमियन की, तो रेप्टाइल डोमिनेंट, परमियन में रेप्टाइल डोमिनेंट मतलब रेंगने वाले जीव की अधिकता हो गई थी, डोमिनेंट हो गए थे मतलब ज़्यादा हो गए थे। और हिमान, हिमानी काल आया था जिसमें जर्मनी में ब्लैक फॉरेस्ट, वाहिया यूएसए कैल्कुलेशन पर्वत ये सब आता है, ठीक है। अब आते हैं, ये तो हो गया पैलियोजोइक की स्थिति। अब आता है मेसोजोइक की, जिसे आप सेकेंडरी इपॉक भी कहते हैं। <clears throat> तो मेसोजोइक में आपका ट्रियासी, जुरासी, क्रिटेशियस, टी जे सी, ठीक है। तो ट्रियासी को कहते हैं एज ऑफ रेप्टाइल्स, रेंगने वाले जीवों का विकास इस समय हुआ था, इसे एज ऑफ रेप्टाइल्स कहते हैं। और इसको साइज ग्रो इवोल्यूशन भी कहा जाता है, मतलब विकास हो रहा था। मेढक और मेढक और समुद्री कछुआ फर्स्ट मैमल स्तनधारी, इन सब का विकास होता है ट्रियासिक में। जुरासिक को जान ही रहे हैं, जो जुरासिक फिल्म नहीं आई थी जुरासिक, ये डायनासोर का युग कहा जाता है। इसमें आर्चियो आर्कियोपेट्री मतलब स्थल प्लस वायु, मतलब सरीसृप व पक्षियों के बीच की जो कड़ी होती है उनका विकास हुआ था। और जलचर, स्थलचर और नभचर मतलब जल, थल और आकाश तीनों का आविर्भाव हुआ था, ठीक है, जहाँ रहने वाले जानवरों का। <clears throat> अब आते हैं मेसोजोइक। मेसोजोइक के क्रिटेशियस युग कहा जाता है। मेसोजोइक में क्रिटेशियस युग आता है। मेसोजोइक में आपका ट्रियासी, जुरासी, क्रिटेशियस। तो क्रिटेशियस में डायनासोर विलुप्त हो जाते हैं, ठीक है, डायनासोर क्रिटेशियस में विलुप्त हो जाते हैं और एंजियोस्पर्म पौधों का विकास होता है। एंजियोस्पर्म भारत में दक्कन ट्रैप का निर्माण क्रिटेशियस युग में हुआ था, ये भी जानते रहिएगा। महाराष्ट्र में ज्वालामुखी की लोनार झील ब्लैक सॉइल का निर्माण हुआ था। रॉकी एंडीज पर्वत की शुरुआत हुई थी, ठीक, प्रादुर्भाव हुआ था। ये हो गया क्रिटेशियस, टी, टी, <clears throat> हो गया क्रिटेशियस। तो ये मेसोजोइक की कहानी हो गई। अब आते हैं आपके सेनोजोइक में। सेनोजोइक में टर्शरी पीरियड कहा जाता है। इसमें आपका P E O M P, P E O M P मैंने बताया था ना, तो पी से पैलियोसीन, पैलियोसीन को एज ऑफ मैमल्स कहा जाता है, इंसेक्ट कहा जाता है, एंजियोस्पर्म कहा जाता है। एंजियोस्पर्म क्या है? पौधों का विकास, पौधे होते हैं, उनका विकास होता है। और इसमें रॉकी एंडीज का निर्माण हो चुका रहता है। इसमें शुरुआत होता है कि आपके क्रिटेशियस में और आपका पैलियोसीन में निर्माण हो चुका रहता है। छोटे स्तनपायी चूहे आदि मैमल्स का इसमें विकास होता है। फिर पैलियोसीन के बाद इयोसीन आता है। इस चीज़ को जानते रहिएगा, इयोसीन, ओलिगोसीन, मायोसीन और प्लियोसीन, ठीक। तो इन सब में क्रम से इयोसीन में ट्रांस हिमालय का विकास होता है, ओलिगोसीन में ग्रेटर हिमालय का निर्माण होता है और मायोसीन में लेसर मिड हिमालय का निर्माण होता है, प्लेयोसीन में शिवालिक का निर्माण होता है, ठीक है। तो क्रम से है। तो इयोसीन में हिमालय, ट्रांस हिमालय जो सबके ऊपरी भाग है, इसमें का विकास होता है। हाथी, घोड़ा, गैंडा, सुअर के पूर्वज आदि का प्रादुर्भाव होता है, मतलब उत्पन्न होते हैं। रैबिट्स एंड हेयर, खरगोश उत्पन्न होते हैं, ठीक है। फिर ओलिगोसीन आता है। ओलिगोसीन में ग्रेटर हिमालय, बृहद हिमालय, एंथ्रोपीडिया, एंथ्रोपीडिया ऐप मतलब मानव या बंदरों के पूर्वज, उनका विकास होता है, ठीक। अल्पाइन माउंटेन पाया जाता है। फिर मायोसीन आता है जिसमें लेसर हिमालय, मिड हिमालय जिसे कहते हैं, लघु या मध्य हिमालय, इसका विकास होता है। फिर वन विनाश, वन मानुष मतलब ऐप जो लंगूर टाइप के हैं, फूल, फूल वाले पौधे और वृक्ष प्राचीन पेंगुइन अंटार्कटिका में जो पाई जाती हैं, इनका मायोसीन में विकास हुआ। फिर प्लायोसीन, प्लायोसीन में शिवालिक, शिवालिक हुआ, आरंभिक मनुष्य के पूर्वज स्थल, महाद्वीप तथा जल महासागर का वर्तमान स्वरूप प्राप्त हुआ। <clears throat> तो इस चीज़ को जानते रहिएगा, प्लायोसीन में ही स्थल और जल दोनों का वर्तमान स्वरूप प्राप्त हुआ, ठीक है। और मनुष्य के आरंभिक पूर्वज भी इसमें प्लायोसीन में थे। और वेरियस प्लेन्स मतलब कई मैदान निर्माण, निर्माण हुए, ठीक है। और उसके बाद प्लिस्टोसीन हिमयुग आता है, एज ऑफ ग्लेशियर इसे कहा जाता है प्लिस्टोसीन को। और इसमें आदि मानव मतलब आते हैं। और आइस, इसे आइस एज, इसमें चार आइस एज आए थे प्लिस्टोसीन युग में, जिसमें अल्बर्ट पेंक और ब्रुकनर ने बताया था यूरोप की गुंज मिडियल रिच उर्म को, और यूएसए के नेब्रास्का, कंसास, लिलियन और अयोवा को, ठीक है। ये आपका प्लिस्टोसीन है। फिर होलोसीन आता है। तो ये प्लिस्टोसीन और होलोसीन जो है ये आपका नियोजोइक ईरा में आता है, इसे क्वाटनरी पीरियड भी कहा जाता है। तो होलोसीन पीएच मान, पी एच पी के प्लिस्टोसीन और एच के होलोसीन। होलोसीन जो वर्तमान स्थिति है, अंतर हिमानी काल, इंटरग्लेशियर पीरियड, आधुनिक मानव, कृषि पशुपालन, ठीक, ये चीज़ हुई।
अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Louis आगासीज ने प्लेस्टोसीन काल में हिमालय काल का निर्धारण किया। इस चीज़ को जानते रहिएगा कि हिमालय काल का निर्धारण किसने किया, तो लुइस आगासीज ने। और अल्बर्ट पेंक और ब्रुकनर ने प्लेस्टोसीन हिमकाल में चार हिमकालों का मतलब सेम हिमकालों का के बारे में बताया, जिसमें जलवायु अपेक्षाकृत गर्म हो गई। इन चार हिमकालों निर्धारण किया जिसमें आपका यूरोप के गुंज, मिडल रिच, उर्म है और इसके मध्य तीन अंतर हिमानी हुए थे, जिस जिस समय अपेक्षाकृत जलवायु जो थी वह गर्म हो गई थी। तो इसी तरह उत्तरी अमेरिका में प्लेस्टोसीन हिमकाल में चार हिमकालों नेब्रास्कन, कंसांस, यूनियन तथा विस्कॉन्सिन एवं तीन गर्म अंतर हिमकालों ऑप्टियन, यारमाउथ या संगमन का निर्धारण किया गया। ठीक है। और अल्बर्ट पेंक जो थे वे वाल्टर पेंक के पिता थे और इन्होंने अल्पा आल्फ इन आई के लिखा था, बुक इनकी थी। ठीक है। अब आते हैं फंडामेंटल कॉन्सेप्ट ऑफ Geomorphology. ठीक है, भूआकृतिक विज्ञान की परिभाषा यह है कि वह विज्ञान है, वह एक ऐसा विज्ञान है जिसके अंतर्गत पृथ्वी के विभिन्न उच्चावच रिलीफ फीचर मतलब स्थल रूपों का व्याख्यात्मक वर्णन किया जाता है। ठीक है, यह है Geomorphology. विस्तार एवं आकार की दृष्टि से भूतल के उच्चावचों रिलीफ फीचर भूआकृति विज्ञान विज्ञान का मुख्य विषय है को तीन बृहद श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। आर डी सैलिसबरी ने उच्चावचों को तीन श्रेणी में बांटा था फर्स्ट बार उन्नीस सौ उन्नीस में। तो relief feature of the first order, जिसमें आपके महाद्वीप महासागर नितल आएंगे, ठीक, कॉन्टिनेंट एंड ओशियन बेसिन, ठीक। उसके बाद इस वर्ल्ड Geomorphology इसको इन्होंने लिखा था सी एम किंग ने उन्नीस सौ छियासठ में। फिर relief feature of the second order आता है, जिसमें पर्वत, पठार, मैदान तथा झीलों का द्वितीय श्रेणी के उच्चावच के अंतर्गत रखा जाता है। Relief feature of third order आता है, जो कि द्वितीय श्रेणी के उच्चावच मतलब जो सेकेंड ऑर्डर के उच्चावच पर्वत, पठार, मैदान और झील हैं कि उच्चावचों पर जो निर्मित तथा विकसित स्थल रूप को तृतीय श्रेणी के उच्चावच के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है, जिसमें नदी, पवन, हिमानी, सागरी तरंग आदि द्वारा निर्मित निक्षेपात्मक या अपरदात्मक स्थलाकृति उत्पन्न हुई, जैसे गॉर्ज, कैनियन, सर्क। ठीक है। अब आते हैं यूनिफॉर्मिटी, एक रूपतावाद। एक रूपतावाद जेम्स हट्टन ने सत्रह सौ पचासी में दिया था, बहुत बार पूछा है, और शोध पत्र उनकी जो थी थ्योरी ऑफ the earth था। उन्होंने कहा present is the key to the past, मतलब वर्तमान भूत की कुंजी है। ये दो आधार था उनका, और कहते थे कि न तो आदि का पता है न अंत का भविष्य, no vestige of beginning no prestige of an end. John Playfair ने परिमार्जन किया इनकी थ्योरी यूनिफॉर्मिटी को, तो illustration of the Huttian theory of the earth इसको इन्होंने लिखा। जॉन प्लेफेयर ने जेम्स हट्टन की थ्योरी को परिमार्जन किया। और चार्ल्स लेन ने हट्टन से प्रभावित होकर उनकी एक बुक लिखी प्रिंसिपल ऑफ जियोलॉजी, दो खंडों में लिखी, the geological evidence of the antiquity of man, ये दूसरी पुस्तक है, और पहली है प्रिंसिपल ऑफ जियोलॉजी अठारह सौ तिरसठ में। वर्तमान समय में जो भी नियम और प्रक्रम कार्यरत हैं वह भूतल में भी थे, लेकिन उनकी तीव्रता में अंतर था। ये जेम्स हट्टन का कथन है। ठीक है।
और पावेल जो थे आधार तल या बेस लेवल जिसे कहते हैं, चरम तल अठारह सौ पचासी में, पचहत्तर में दिया था। डट्टन जो थे आइसोस्टेसी शब्द दिए थे। डेविस ने स्थल रूप के विकास में चक्रीय व्यवस्था साइक्लिक का प्रतिपादन किया। जीके गिलबर्ट का कॉन्सेप्ट था डायनेमिक इक्विलिब्रियम, इस चीज़ को याद रखिएगा, जीके गिलबर्ट ने कॉन्सेप्ट दिया था डायनेमिक इक्विलिब्रियम और जेटी हैक ने थ्योरी दिया था डायनेमिक इक्विलिब्रियम थ्योरी, ठीक है। तो जेटी हैक का डायनेमिक इक्विलिब्रियम थ्योरी था और जीके गिलबर्ट का कॉन्सेप्ट था डायनेमिक इक्विलिब्रियम। अब आते हैं theory of landscape and development, ठीक है। तो theory of landscape and development में हम पहले जनरल थ्योरी ऑफ डेविस को लेते हैं जो कि टाइम डिपेंडेंट है, ठीक है, जिसको इन्होंने जो ग्राफ, जिसको इन्होंने तीन भागों में बहुत ही प्रमुख है तीन इनका, complete cycle of river life अठारह सौ उन्यासी में लिखे थे अमेरिका में, और जियोग्राफिकल साइकिल भौगोलिक चक्र अठारह सौ निन्यानवे दिए थे, बहुत इंपॉर्टेंट जियोग्राफिकल साइकिल। फिर डेवलपमेंट ऑफ स्लोप ढाल का विकास, ये भी इंपॉर्टेंट है। इस चीज़ को शुरू करने के पहले हम एलसी किंग ने पेडीप्लेन चक्र दिया था, डेविस ने पेनीप्लेन चक्र दिया था, किकमे ने पैन प्लेन दिया था, पकम ने सवाना पर्दन चक्र दिया था, एम एफ थॉमस ने एच प्लेन दिया था और आपके ए सी लांसर ने पैन फैन दिया था, ठीक है। तो स्टेटमेंट आते हैं, डेविस का एक स्टेटमेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है। वो कहते हैं भौगोलिक चक्र समय की वह अवधि है जिसके अंतर्गत एक उत्थित भूखंड अपलिफ्टमेंट लैंडमास जो है अपरदन के प्रक्रम द्वारा प्रभावित होकर एक आकृति विहीन समतल मैदान में बदल जाता है। ये डब्ल्यू एम डेविस का कथन है। अब स्थल रूपों में समय के संदर्भ में टाइम डिपेंडेंट में क्रमिक परिवर्तन होता है, ये कहना, ये टाइम डिपेंडेंट को ज़्यादा मानते थे। नदियों मतलब रिवर्स द्वारा नदी, नदियों पर आधारित इनकी संकल्पना है। इनका जो ट्रायो ट्रायो ऑफ डेविस कहा जाता है, डेविस का त्रिकुट, जिसे कहते हैं कि landscape is the function of structure process and time, मतलब स्थलाकृतियाँ जो हैं <clears throat> वह संरचना प्रक्रम तथा समय या अवस्था का प्रतिफल है। जो स्थलाकृतियाँ हैं बननी हैं वह संरचना प्रक्रम तथा समय का या अवस्था का प्रतिफल है। कहने का अर्थ ये हुआ कि इन्होंने थ्री स्टेज में अपने रिवर अपने कॉन्सेप्ट को दिया था, youth stage, mature stage and old stage. तो संरचना प्रक्रम और अवस्था, तो अवस्था ये स्टेज हो गया, ठीक है, young stage, mature stage, old stage. और फिर प्रक्रम मतलब प्रोसेस। तो यूथ स्टेज में क्या होता है, स्टीम लेदनिंग, क्षयता का दीर्घीकरण होता है। तो जो प्रक्रिया चल रही है यूथ स्टेज में वो क्षयता का दीर्घीकरण, वैली डिपनिंग मतलब घाटी गर्तन करना, तो ये प्रोसेस हो गया, ठीक, प्रक्रम। और संरचना क्या होती है, भी शेप वैली बन रही है यूथ स्टेज में, गाज बन रहे हैं, कैनियन बन रहे हैं, गाज सकरा होता है बल्कि कैनियन चौड़ा होता है, very steep to straight right almost top to bottom, ठीक है, तो ये गाज कैनियन हो गया। तो यूथ स्टेज में <clears throat> एक चीज़ ये भी रही रहती है, जानते रहिएगा, एब्सोल्यूट मतलब निरपेक्ष उच्चावच स्थिर रहता है, बल्कि रिलेटिव मतलब सापेक्ष उच्चावच में वृद्धि होती है घाटी गर्तन की वजह से। मतलब जो एब्सोल्यूट है मतलब कुल ऊंचाई है वह स्थिर रहता है, और साथ ही साथ रिलेटिव मतलब जो रिलेटिव सापेक्ष उच्चावच होता है मतलब जो घाटी गर्तन की हो रहा है इसकी वजह से गहराई बढ़ रही है, और गहराई बढ़ने की वजह से रिलेटिव सापेक्ष उच्चावच में वृद्धि होती है, ठीक है।
तो एब्सोल्यूट ऊंचाई मतलब स्थिर रहता है, रिलेटिव मतलब सापेक्ष उच्चावच में वृद्धि हो जाती है। अब आते हैं मैच्योर स्टेज। मैच्योर स्टेज में पार्श्विक अपरदन शुरू होता है, मतलब किनारों पर लेटरल इरोजन शुरू हो जाता है, वैली डीप वाइडनिंग होने लगती है, घाटी का चौड़ीकरण होने लगता है, निरपेक्ष एवं सापेक्ष उच्चावच दोनों में ह्रास कमी घाटी आने लगती है। इसमें देखिए निरपेक्ष एवं सापेक्ष दोनों उच्चावच में कमी आती है। क्यों निरपेक्ष में कमी आ रही है? क्योंकि जो पहाड़ियाँ और शिखरों का अपरदन होना, जो टॉप वाला हिस्सा है उसका अपरदन होने लगता है, इसलिए उस पहाड़ी <clears throat> इसलिए जो निरपेक्ष उच्चावच है, मतलब निरपेक्ष मतलब कहने का हुआ एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट मतलब जो टॉप वाला है कुल माना जाता है जिसे टोटल, उसमें आपकी कमी आने लगती है क्योंकि शिखरों, शिखरों का अपरदन होने लगता है मैच्योर स्टेज में। वहीं सापेक्ष उच्चा उच्चावच में ह्रास होने लगती है। सापेक्ष उच्चावच में क्यों ह्रास होने लगी? क्योंकि जो वैली डीप डीपनिंग हो रही थी, मतलब घाटी गर्तन कर रहा था, वो कम होकर लेटरल इरोजन शुरू हो गया, पार्श्विक अपरदन शुरू हो गया, इसलिए आपका सापेक्ष उच्चावच दोनों में ह्रास होने लगा, निरपेक्ष एवं सापेक्ष दोनों में। तो सापेक्ष में वाइडनिंग की वजह से चौड़ाई में काटने लगा और निरपेक्ष में पहाड़ियों शिखरों को अपरदन शुरू हो गया था। इसके घाटी गर्तन हो रहा था लेकिन मंद गति से, देख रहे हैं ना, इसमें घाटी गर्तन हो रहा था लेकिन मंद गति से। आते हैं ओल्ड स्टेज। ओल्ड स्टेज में क्या होता है, घाटी गर्तन का स्थान रुक रुक जाता है, मतलब स्टॉप हो जाता है। जो घाटी गर्तन यूथ स्टेज में सबसे।